हेलो स्टूडेंट्स, एक फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल है स्टडी ज्ञान पे। तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि आपकी जो फोर्थ मेथड है लीनियर इक्वेशन मेथड यानी रैखिक अवकल समीकरण, उसके हम लगातार क्वेश्चन करते आ रहे हैं। I hope आपने पिछली क्लास देखी होगी, जो पिछली क्लास थी वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, जिसमें हमने आपको इंटीग्रेशन बाय पार्ट यानी खंडशः समाकलन बताया था किस प्रकार से किया जाता है, क्योंकि उससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो आज की नेक्स्ट क्लास होने वाली है जो कि इसी मेथड से रिलेटेड होने वाली है, तो आप पेशेंस मार्क इस क्लास को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। और जिन भी स्टूडेंट ने इससे पहले की क्लासेस नहीं दे रखी तो हमने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना रखी है आपकी, उसमें आपको सभी प्रीवियस क्लासेस आपको उसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। साथ में जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक भी सेशन को, इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच पाए। साथ में जो आप हमारा टेलीग्राम चैनल है maths by A R study Gyan के नाम से, आप उसे भी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको क्लासेस से रिलेटेड नोटिफिकेशन और अपडेट वहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, जो कि क्या है, सॉल्व यानी हल कीजिए, जो कि आपकी बुक का ही क्वेश्चन है कि one plus y square plus bracket में एक्स माइनस ई की power tan inverse y d y upon d x equal to zero. हमारे यहाँ पर ये क्वेश्चन दे रखा है। सबसे पहले क्या करते हैं, सॉल्यूशन में इसी हम इक्वेशन को लिख देते हैं। उसके बाद आप देखिएगा यहाँ पर क्या दे रखा है, d y upon d x दे रखा है, यानी हमें सेपरेट अभी d y upon d x लिखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर क्या है, वन प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पर टेन इनवर्स भी किस में है, वाई में है। तो अगर ये ये भी पूरा फंक्शन किस में है, वन प्लस वाई स्क्वायर में है, ये भी यहाँ पर टेन इनवर्स वाई आ रहा है, यानी ये भी वाई में है। तो यहाँ पर हमारा d y upon d x नहीं बन सकता। मैंने आपको पिछली क्लासेस में भी बताया था कि अगर आपके वाई के फंक्शन ज़्यादा हो तो वो आपकी किस प्रकार से उसका डेरिवेटिव होगा, यानी अवकलन होगा d x upon d y के रूप में होगा। ये हम केवल रैखिक अवकल समीकरण यानी लीनियर इक्वेशन मेथड की बात कर रहे हैं यहाँ पर कि अगर आपके ज़्यादा वाई के फंक्शन हो तो वो कैसा होगा, d x upon d y के रूप में होगा। और अगर एक्स के फंक्शन ज़्यादा होंगे यानी एक्स के आपको ज़्यादा दिखाई देते तो आपका वो d y upon d x के रूप में होगा। चाहे आपने पिछली जितने भी क्वेश्चन हमने कराए आप उसमें देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर वाई के ज़्यादा आ रहे हैं तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये d y upon d x नहीं बनेगा, ये d x upon d y बनेगा। तो अब पहले हम इसे d x upon d y बनाएंगे। उसके लिए आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पर जो ये इक्वेशन दे रखी है इसको इक्वल टू के यहाँ पर ये प्लस में इसको इक्वल टू के उधर ले जाइए तो ये किस में चल जाएगा, माइनस में यहाँ पर आपके आ जाएगा। देख सकते हैं आप ये कि ये माइनस में यहाँ पर आपके आ गया है। ओके, उसके बाद क्या होगा कि अपॉन में जो डी एक्स है इसको इधर भेज देंगे इक्वल टू के इधर, तो यहाँ पर ये डी एक्स आ गया और इक्वल टू में क्या बचेगा, माइनस में bracket x minus tan e की power tan inverse y d y यहाँ पर आपके बच जाता है। अब हमें क्या बनाना है, d x upon d y बनाना है। तो अब ये जो डी वाई है वो कहाँ चल जाएगा, इस डी एक्स के अपॉन में चल जाएगा। तो आप देखिएगा d x upon d y equal to में अब ये जो बाहर माइनस दे रखा है ये माइनस अंदर दोनों से मल्टीपल होगा, इससे भी और इससे भी यहाँ पर अंदर मल्टीपल होगा। तो जैसे माइनस एक्स से मल्टीपल होगा माइनस एक्स आ जाएगा। उसके बाद में ये जब माइनस इस माइनस ई की पावर टेन इनवर्स वाई से यहाँ पर मल्टीपल होगा तो आप जानते हैं माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो यहाँ पर आपके प्लस आ गया, प्लस ई की पावर टेन इनवर्स वाई यहाँ पर आपके आ जाता है। अब आपको पता है कि यहाँ पर डेरिवेटिव दे रखा है, अवकलन दे रखा है d x upon d y, इसके साथ में कोई सा भी कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए, ओनली वन होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वन प्लस वाई स्क्वायर है, इसको कहाँ ले जाते हैं हम, इक्वल टू किधर, एक तो इसके अपॉन में और फिर इसके अपॉन में हम यहाँ पर ले जाते हैं। आप देखिएगा कि यहाँ पर जो वन प्लस वाई स्क्वायर इस एक्स के अपॉन में यहाँ पर आ गया है, फिर ये वन प्लस वाई स्क्वायर इस टेन इनवर्स ई की पावर टेन इनवर्स वाई के अपॉन में यहाँ पर वन प्लस वाई स्क्वायर आपके आ जाता है। ओके, ये इक्वेशन बन चुकी है, आप जैसा कि देख सकते हैं। अब हमें पता है कि जब भी d x upon d y होता है तो आपकी लीनियर इक्वेशन यानी रैखिक अवकल समीकरण कैसी होती है आपकी, d x upon d y P x equal to Q. इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपकी d x upon d y हो तो यहाँ पर ऊपर क्या दे रखा है, एक्स दे रखा है, तो आपके पी के साथ क्या दिया जाएगा, एक्स दिया जाएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर ऊपर जो भी होता है, जैसे कि अगर हम d y upon d x की बात करें तो जब d y upon d x अवकल हो जाता है, डेरिवेटिव आता है, तब क्या होता है, p y equal to Q, यानी क्यू के साथ क्या आएंगे यहाँ पर, यहाँ पर आप देखें पी के साथ वाई होगा यहाँ पर, और वाई के साथ जो यहाँ पर पी का फंक्शन आपका यहाँ पर आएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर डी एक्स अपॉन क्या है, डी वाई है, यहाँ पर क्या दे रखा है, एक्स है, तो और यहाँ पे इक्वल टू में क्या आ जाता है, क्यू। अब इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पर इसके एक्स आ रहा है तो यहाँ पर जो पी और क्यू की जो यहाँ पर वैल्यू होगी ना, वो कैसे आएगी आप देखिएगा, उस वो वाई की आएगी। वो किसकी आएगी, वाई की आएगी। अभी भी हम यहाँ पर बताएंगे, इससे पहले भी आपने जितने क्वेश्चन कर रखे उसमें भी आप देख सकते हैं d x upon d y की बात कर रहे हैं। तो एक्स के साथ जो पी और क्यू ये दोनों ही कैसे होंगे, वाई के होंगे। और जब हम यहाँ पर d y upon d x के करते थे तो d y upon d x plus p y equal to Q, तो यहाँ पर जो ऊपर वाई आ रहा है तो यहाँ पर भी वाई के साथ जो भी ये पी और क्यू रहेगा ना, तो वो कैसे होंगे, वो एक्स के फंक्शन होंगे। चाहे आप पिछले जितने भी क्वेश्चंस कराए आप उसमें भी देख सकते हैं। इस चीज़ की आपको नॉलेज होनी चाहिए जिससे आपको ये पहचानने में दिक्कत नहीं आए कि इसमें पी की वैल्यू कौन सी रखनी है हमें, क्यू की वैल्यू कौन सी रखनी है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को ये कन्फ्यूजन होती है। अभी तो आपको समझ में आ रहा है, लेकिन जब आप खुद क्वेश्चन करेंगे तब आपको कन्फ्यूजन होगी कि हम यहाँ पर पी की वैल्यू किसको रखनी है, पी के यहाँ पर क्यू को कहाँ ले जाना है, तो ये कन्फ्यूजन होती है। इसलिए हमने यहाँ पर आपके डाउट क्लियर कर दिए और आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तब आपके और भी ज़्यादा डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है, d x upon d y plus p x equal to Q दे रखा है। अब यहाँ पर एक्स के साथ हमें क्या लाना है, पी लाना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ d x upon d y तो आ गया, जैसे ही वन प्लस वाई स्क्वायर इसके अपॉन में आएगा तो हमें तो एक्स को क्या रखना है, ब्रैकेट के बाहर, क्योंकि हमें पी एक्स बनाना है। तो एक्स को हमने ब्रैकेट के बाहर रख दिया और ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, ये जो वन, ये वन प्लस वाई स्क्वायर इसके अपॉन में आया ना, तो वन अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर आ जाता है। यहाँ माइनस लगाता तो यहाँ पर भी माइनस लगा है। अभी जैसा मैंने आपको बताया था, और साथ में ये भी देखिएगा कि टेन इनवर्स वाई की अपॉन में भी क्या आ जाएगा, वन प्लस वाई स्क्वायर आ जाता है, जो कि आ गया है यहाँ पर। उसके बाद में जो यहाँ पर वैल्यू निकल के आई इसको हम क्या देंगे, इक्वल टू के उधर, तो ये अभी माइनस में उधर जाते क्या हो जाएगी, प्लस में चेंज हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि ये d x upon d y plus p x equal to Q की फॉर्म में ये बन गया है। अब यहाँ पर जो एक्स के साथ ये पूरी वैल्यू, ये कौन सी वैल्यू होगी, पी की वैल्यू होगी, इक्वल टू के उधर होगा वो क्यू की वैल्यू होगी। इस बात का भी अभी मैंने आपको एक बताया था कि एक्स के साथ जो भी यहाँ पर होगा वो पूरा वाई का होगा। आप देख सकते हैं ये पूरा वाई का फंक्शन है और क्यू की वैल्यू भी कैसी होगी, पूरी वाई की फंक्शन होगी, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको पहचानना होता है। तो यहाँ पर एक्स के साथ ये पूरी पी की वैल्यू आ गई, इसे हमने लिख दिया p equal to one upon में वन प्लस वाई स्क्वायर, और क्यू की वैल्यू क्या निकल के आई, ई की power tan inverse y upon में वन प्लस वाई स्क्वायर यहाँ पर आपके आ जाता है। अब जैसे ही वो पी और क्यू की वैल्यू आ जाती है उसके बाद आपको क्या निकालना होता है, I F निकालना होता है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर यानी समाकल गुणांक निकालना होता है। I F का क्या फॉर्मूला रहता है, तो जब भी d x upon d y हो तो यहाँ पर आप देखिएगा इसका I F का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ई की पावर यहाँ पर इंटीग्रेशन पी डी वाई हो जाएगा। और अगर ये d y upon d x होता तो क्या होता है, ई की power integration p d x होता। ओके, तो यहाँ पर आपके आ जाता है। अब पी की वैल्यू रखनी है, पी की वैल्यू क्या है, वन अपॉन में वन, वन अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर रख दिया, फिर डी वाई। फिर आपको इसका क्या करना है, अभी इंटीग्रेशन करना है यानी समाकलन करना है। तो आप जानते हैं कि वन अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन समाकलन क्या होता है, टेन इनवर्स होता है। यहाँ पर वाई दे रखा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वाई, टेन इनवर्स वाई आपके आ जाता है। आप देखिएगा I F equal to E की पावर टेन इनवर्स वाई यहाँ पर आपके आ जाता है। अब जैसे I F निकल जाता है उसके बाद हमें सॉल्यूशन का फॉर्मूला लगाना होता है, और सॉल्यूशन का फॉर्मूला आप अच्छे से जानते हैं, जब भी d x upon d y के रूप में यहाँ पर आपका डेरिवेटिव दिया हो तो सॉल्यूशन का फॉर्मूला ये वाला लगता है, कौन सा, कि x I F equal to integration Q I F d y plus c. यहाँ पर ये फॉर्मूला लगने वाला है। अब इसमें वैल्यू को रख दीजिए, एक्स की जगह एक्स आएगा, I F की जगह क्या आएगा, ई की पावर टेन इनवर्स वाई आ जाता है, इक्वल टू में क्यू की वैल्यू अभी हमने निकाली, आप देखिएगा तो क्यू की वैल्यू अभी हमारे यहाँ पर ये आई है, इसको हम रख देते कि ई की power tan inverse y upon में one plus y square, I F की वैल्यू अभी हमने निकाली ई की पावर टेन इनवर्स वाई, साथ में यहाँ पर आप देखेंगे डी वाई प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। अब यहाँ पर क्या है, जो टेन इनवर्स वाई है इसको हम क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं, जैसे हमारी जो इक्वेशन है वो थोड़ी ईजी बन जाए तो हमने टेन इनवर्स वाई को क्या मान लिया, यहाँ पर टी मान लिया। अब जो भी चीज़ आप मानते हैं उसका आपको क्या करना होता है, डिफरेंशियल यानी अवकलन भी करना होता है। तो टेन इनवर्स वाई का क्या हो जाएगा, वन अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर। जिस प्रकार आप देखिएगा जब हमने वन प्लस वन अपॉन में वन प्लस वाई स्क्वायर का हमने इंटीग्रेशन करा था यानी समाकलन करा था तो वो क्या आ गया था, टेन इनवर्स वाई आ गया था। अब हम टेन इनवर्स वाई का क्या कर रहे हैं, डिफरेंशियल कर रहे हैं यानी अवकलन कर रहे हैं, तो वो क्या आ गया, वन अपॉन वाई स्क्वायर आ जाता है। ठीक है, तो वन अपॉन में one plus y square d y equal to t का क्या आ जाता है, डी टी यहाँ पर आपके आ जाता है। अब आपको सभी वैल्यू रख देनी है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर है वन अपॉन में one plus y square d y, इसकी जगह तो आप क्या लिख देंगे, डी टी यहाँ पर लिख देंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर ऊपर क्या दे रखा है, ऊपर दे रखा है टेन इन ई की पावर टेन इनवर्स वाई, तो टेन इनवर्स वाई की जगह क्या लिखेंगे, टी लिखेंगे, तो क्या आ जाएगा, ई की पावर टी आ जाएगा। अब यहाँ पर टेन इनवर्स वाई की जगह भी आप क्या लिखेंगे, टी लिखेंगे, तो ई की पावर टी आ जाता है, साथ में डी टी प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इक्वल टू में यहाँ पर ये चलेगा आपके ई एक्स ई की पावर टेन इनवर्स वाई। चाहे तो आप इस टेन इनवर्स वाई की जगह टी भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आपको बताया था। चाहे तो आप इसे वैसा का वैसा रहने भी दे सकते हैं या टी भी लिख सकते हैं, हम बाद में टी में दोबारा चेंज कर देंगे। इससे बढ़िया है कि आप इसे चेंज मत कीजिएगा। तो यहाँ पर आप अगर करना चाहे तो आप चेंज भी कर सकते हैं। मैंने पिछली क्लास में दोनों टाइप से आपको क्वेश्चन करा दिए थे जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि हम इसका ना अवकलन कर रहे हैं ना इसका हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं, तो इसमें कोई आपके फ़र्क होगा नहीं, इसलिए हमने यहाँ पे इसको वैसा का वैसा रहने दिया है। इक्वल टू में यहाँ पर आपकी ये वैल्यू आ जाती है। अब आप देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ई की पावर टी और ई की पावर टी। अब दोनों यहाँ पर आधार सेम है तो इनकी क्या हो जाएगी, पावर ऐड हो जाएगी यानी घातें जुड़ जाएगी। तो ई की पावर टी और ई की पावर टी और क्या हो जाएगा आपका, ई की पावर टू टी यहाँ पर आपके आ जाता है। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं कि एक्स ई की power tan inverse y equal to E integration e की power two t d t plus c यहाँ पर आपके आ जाता है। अब आपको इसका क्या करना है, इसका इंटीग्रेशन करना है यानी समाकलन करना है। तो ई की पावर टू टी का यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर वही आपका आपको पता है ई की पावर जितनी भी होती है आपका उसका डिफरेंशियल और उसका इंटीग्रेशन यानी समाकलन और अवकलन दोनों ही आपका सेम होता है।
तो ई की पावर टू टी का यहाँ पर वही इसका समाकलन हो जाता है यानी इंटीग्रेशन। लेकिन आप देखिएगा यहाँ पर जो वेरिएबल के साथ जो टी यहाँ पर क्या दे रखा है, कांस्टेंट दे रखा है यानी अचर दे रखा है, वो कहाँ जाएगा, इसके अपॉन में आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाता है, ई की पावर टू टी अपॉन में यहाँ पर टू आपके आ जाता है, जिसे हमने यहाँ पर लिख दिया है वन अपॉन टू ई की पावर टू टी प्लस यहाँ पर आपके आ जाता है। उसके बाद जो भी चीज़ यहाँ पर आप रखते हैं, मानते हैं, उसे आपको बाद में रखना भी होता है। तो टी आपने किसको माना था, टेन इनवर्स वाई को माना था, तो हमने उसे यहाँ पर रख दिया है। और आप देख सकते हैं कि फाइनली जो आपका आंसर है वो निकल के यहाँ पर आ जाता है। जैसे कि आप देखिएगा ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन थे। अब जो ये मेथड होता है रैखिक अवकल समीकरण यानी लीनियर इक्वेशन मेथड, सबसे आसान मेथडों में से आपकी ये आता है, आपने भी ये देख ही लिया है, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन को भी आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और अभी तक भी जिन स्टूडेंट्स ने सेशन को लाइक नहीं करा, इस वीडियो को लाइक नहीं करा, तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, जिससे हमें पता लगे कि आपको क्लासेस समझ में आ रही है और आपकी जो क्लासेस कंटिन्यू रूप से हमारे यहाँ पर चल पाए। हमारा उद्देश्य है कि आपकी जो बुक पूरी है वो हम कंप्लीट कराएं, वो तभी हो पाएगा जब आपका ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट बना रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन देखिएगा आप क्या है कि सॉल्व यानी हल कीजिए x plus y plus one d y upon d x equal to one. यहाँ पर आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि आपकी बुक का ही क्वेश्चन है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप सॉल्यूशन देखिए, सॉल्यूशन में हम इसी इक्वेशन को यहाँ पर पहले लिख देते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे d y upon d x आ रहा है, तो यहाँ पर d y upon d x इसके साथ जो कॉफिशिएंट यहाँ पर दे रखा है उसको कहाँ ले जाते हैं हम, यहाँ पर इस वन के अपॉन में ले जाते हैं। तो क्या हो जाएगा ये d y upon d x equal to one upon में x plus y plus one यहाँ पर आ जाता है। अब आप देखिएगा कि अपॉन में वैल्यू आ रही है x plus y plus one, तो इसे हम रैखिक अवकल समीकरण यानी लीनियर इक्वेशन कैसे बनाएं, तो इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे जो d y upon d x है इसका रेसिप्रोकल कर देते हैं, यानी इसका व्युत्क्रम कर देते हैं, एक तरह से कह सकते हैं इसको पलट देते हैं। तो d y upon d x को हम क्या लिख देते हैं, d x upon d y लिख देते हैं। और ये, अगर ये यहाँ पर यहाँ पर रेसिप्रोकल हुआ, इसका व्युत्क्रम हुआ है, तो ये भी यहाँ पर इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो यहाँ पर x plus y plus one है, ये कहाँ चल जाएगा, ऊपर की तरफ यहाँ पर आपके चल जाएगा, इसके अपॉन में वन आ जाएगा और अपॉन में वन हम लिख भी सकते हो नहीं भी। तो यहाँ पर ये वैल्यू आपके आ गई d x upon d y equal to x plus y plus one. तो इससे आप ये तो पता लग गया होगा कि आपका जो लीनियर इक्वेशन आएगी वो कैसे रूप में आएगी, d x upon d y plus p x equal to q की फॉर्म में यहाँ पर आपके आने वाली, क्योंकि यहाँ पर d x upon d y दे रखा है तो यहाँ पर पी एक्स आएगा आपके और इक्वल टू में क्यू आएगा। ओके, तो उस रूप में हम यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं तो आप देखिएगा d x upon d y plus p x आता है आपके। तो हमें यहाँ पर एक्स की वैल्यू को कहाँ ले जाना होगा, इक्वल टू के उधर ले जाना होगा, क्योंकि हमें पी एक्स के रूप में यहाँ पर इक्वेशन चाहिए। तो हम क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू को उधर ले जाते हैं। जैसे ही एक्स की वैल्यू उधर जाएगी तो माइनस एक्स हो जाएगा, इक्वल टू में क्या बचेगा, वाई प्लस वन आपके बच जाता है। अब आप देखेंगे कि एक्स तो यहाँ पर आ रहा है, अब पी की वैल्यू क्या है, तो एक्स के साथ जो भी कॉफिशियंट है, अब यहाँ पर आपको कोई कॉफिशियंट नजर नहीं आ रहा होगा, लेकिन आप ध्यान से देखिएगा अगर किसी के भी वेरिएबल के साथ या कॉन्स्टेंट के साथ उसके साथ कॉफिशिएंट हमें क्या रहता है, हमेशा वो वन रहता ही रहता है। तो एक्स के साथ क्या आ रहा है, वन आ रहा है आपके, और साथ में माइनस भी दे रखा है। अब देखिएगा यहाँ पर प्लस है आपकी, कौन से यहाँ पर आपके फॉर्मूला है, यहाँ पर इसमें प्लस दे रखा है, इसलिए हमें इस माइनस को भी क्या लेना होगा, इस पी की वैल्यू के साथ लेना होगा, जैसे मैंने पिछली क्लासेस में भी आपको बताया था। तो यहाँ पर इसकी यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ, हम इसे थोड़ा और आप एक स्टेप बढ़ा दीजिएगा कि d x upon d y आप इस प्रकार से लिख सकते हैं कि प्लस और फिर यहाँ माइनस में एक्स फिर इक्वल टू में वाई प्लस वन, जिससे आपको और बेटर तरीके से समझ में आएगा। या आप इसे और अच्छी तरह से लिखना चाहते हैं तो d x upon d y फिर प्लस, और यहाँ पर इसके ब्रैकेट में आप माइनस वन रख दीजिए और बाहर एक्स रख दीजिए equal to y plus one. इससे आपको दिख जाएगा कि यहाँ पर ये d x upon d y plus p x equal to q की फॉर्म में यहाँ पर इक्वेशन दे रखी है। अब एक्स के साथ क्या है, कोफिशिएंट है माइनस वन है, तो ये माइनस वन ही किसकी वैल्यू हो जाएगी, आपकी पी की वैल्यू हो जाएगी, इक्वल टू में क्या है वाई प्लस वन, तो ये आपकी क्यू की वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखिएगा पी की वैल्यू आ गई माइनस वन और क्यू की वैल्यू क्या आई है यहाँ पर वाई प्लस वन आ जाती है। अब हमें यहाँ पर I F भी निकालना, I F का क्या फॉर्मूला रहता है, ई की power integration P d y रहता है जब भी d x upon d y दे रखा हो तो। अब पी की वैल्यू क्या है माइनस वन, इसे हमने यहाँ पर रख दिया है। अब वन यहाँ पर डी वाई का इंटीग्रेशन करेंगे तो वो क्या आएगा, वाई आता है, आपको पता है, माइनस बाहर आ जाएगा, तो क्या आ जाता है I F की वैल्यू आपकी ई की पावर माइनस वाई आ जाता है, आप देख सकते हैं। अब हमें इसका सॉल्यूशन का फॉर्मूला लगाना होगा। सॉल्यूशन का फॉर्मूला क्या होता है हमारे x I F equal to integration q I F d y plus c होता है। अब इसमें हम सभी वैल्यू को रख देते हैं, एक्स की जगह एक्स आएगा, I F की अभी हमने वैल्यू निकाली ई की पावर माइनस वाई, इससे हमने रख दिया है। क्यू की वैल्यू अभी हमने निकाली थी, क्या आई थी वाई प्लस वन आई थी, वाई प्लस वन थी तो हमने क्यू की जगह रख दिया y plus one. I F की वैल्यू अभी हमने निकाली ई की पावर माइनस वाई, तो इसे हमने रख दिया डी वाई प्लस सी हमने यहाँ पर आ जाता है। अब आप देख सकते हैं कि वाई भी क्या है कॉफिशिएंट, यहाँ पर वाई भी क्या है एक आपके वेरिएबल है, यानी आपके चर है, और ई की पावर माइनस वाई भी क्या है चर वेरिएबल है। अब दो, दो वेरिएबल आपके अगर मल्टीपल के फॉर्म में आते हैं तो पिछली क्लास में मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था इंटीग्रेशन बाय पार्ट यानी खंडशः समाकलन, उससे हमें इसे सॉल्व करना होगा और इसमें आपको फर्स्ट और सेकंड पहले पोजीशन देनी होगी, और फर्स्ट और सेकंड पोजीशन किस रूप में दी जाती है तो आईलेट की फॉर्म में दी जाती है। आईलेट से आपको पहचानना होता है। अब आईलेट क्या होता है मैंने पिछली क्लास में आपको बता दिया था। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर y प्लस वन क्या है, एक एल्जेब्रिक फंक्शन यानी बीजगणितीय रूप है। और तो यहाँ पर आप देखिए ये आ रहा है आपके, तो यहाँ पर ए पहले आता है आपके, उसके बाद में ई की पावर माइनस वाई, तो यहाँ पर ई की पावर यहाँ पे एक्सपोनेंशियल आपकी कहाँ आता है लास्ट में आता है। तो आप देखिए पहले क्या आ रहा है आपका एल्जेब्रिक आ रहा है, उसके बाद में यहाँ पर आपकी ई की पावर आ रही है। तो यहाँ पर जो हमारे एल्जेब्रिक होगा उसे हम क्या देंगे फर्स्ट, और जो ई की पावर होगा उसको क्या देंगे हम सेकंड देंगे। तो इसलिए हमने यहाँ पर वाई प्लस वन को क्या रखा है फर्स्ट रखा है, और ई की पावर माइनस वाई को क्या रखा है हमने सेकंड यहाँ पर रखा है। और साथ में यहाँ पर आप देखिएगा एक्स ई की पावर माइनस वाई ये तो इक्वल टू की इधर ये वैसा का वैसा रहेगा। अब इसमें आपको जो फॉर्मूला है इंटीग्रेशन बाय पार्ट यानी इस खंडशः समाकलन, वो फॉर्मूला हमें यहाँ पर लगा देना। वो किस प्रकार से लगेगा तो यहाँ पर पहले क्या आता है फॉर्मूले में कि फर्स्ट जो आपका रहता है यानी ये वाई प्लस वन है ये वैसा का वैसा रहेगा। फिर यहाँ पर जो सेकंड है ई की पावर माइनस वाई इसका इंटीग्रेशन हमें करना होगा किसके सापेक्ष, तो यहाँ पर डी वाई दे रखा है तो डी वाई के अगेंस्ट। ओके, तो यहाँ पर क्या आ जाता है इंटीग्रेशन ई की power minus y d y, फिर माइनस में जो हमारे फॉर्मूले में आता है, फिर इंटीग्रेशन का साइन, फिर यहाँ पर जो डी वाई दे रखा है इसी के सापेक्ष, इसी के अगेंस्ट आपको क्या है ये जो फर्स्ट वाला वाई प्लस वन दे रखा है इसका आपको डिफरेंशियल कर देना है यानी अवकलन कर देना है। ओके, उसके बाद दोबारा यहाँ पर ब्रैकेट में आपको इंटीग्रेशन करना होगा सेकंड वाले का, ई की पावर माइनस वाई है उसका आपको क्या कर देना है, इंटीग्रेशन कर देना है। फिर यहाँ पर बाहर डी वाई प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। अब इसे सॉल्व कीजिए तो एक्स ई की पावर माइनस वाई ये वैसा का वैसा रहेगा, वाई प्लस वन का ये वैसा का वैसा। अब ई की पावर माइनस वाई का इंटीग्रेशन आप करेंगे तो ई की पावर वही सेम आ जाता है, लेकिन वाई के साथ यहाँ पर कॉफिशिएंट क्या दे रखा है, माइनस वन दे रखा है, तो ये माइनस कहाँ चल जाएगा आपके अपोन में आ जाएगा। ओके, आपको पता है समाकलन में कहाँ आ जाता है, अपोन में आ जाता है इंटीग्रेशन में, और अगर हम डिफरेंशियल करते हैं तो वो आगे आता है आपके। तो यहाँ पर क्या आ जाता है, अपोन में माइनस वन आ जाता है। उसके बाद में यहाँ पर माइनस, अब यहाँ पर क्या दे रखा है, y plus one, y plus one का आपको y के सापेक्ष क्या करना है, डिफरेंशियल करना है यानी अवकलन। अब y प्लस वन का कैसे होगा, तो y का तो y के सापेक्ष क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और वन क्या है, कॉफिशिएंट है, वन क्या है, कांस्टेंट है, यानी आपके अचर है, तो कांस्टेंट का अवकलन हमेशा क्या होता है, डिफरेंशियल जीरो ही होता है। तो क्या आ जाएगा, वन प्लस जीरो आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन प्लस जीरो आ गया है, इसे हमने यहाँ पर इस प्रकार से लिख दिया है जिससे आपको बाद में दिक्कत ना आए। उसके बाद यहाँ पर e की पावर माइनस वाई, ई की पावर माइनस वाई का आपको क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है यानी समाकलन करना है। ई की पावर माइनस वाई का क्या होगा, ई की पावर माइनस वाई ही होगा, और अपॉन में क्या आ जाएगा आपके माइनस वन आ जाएगा। जैसे कि अभी भी हमने आपको बताया था वाई के साथ माइनस दे रखा है तो वो अपॉन में आपके आ जाता है, और प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। ओके, उसके बाद क्या होगा कि जो माइनस अपॉन, अपॉन में माइनस दे रखा है माइनस वन, ये माइनस को आप ऊपर भी लिख सकते हैं, ये आपको अच्छी तरह से पता है, तो हम यहाँ पर इसे ऊपर माइनस को लगा देंगे। साथ में यहाँ पर भी क्या दे रखा है, अपॉन में माइनस दे रखा है, इस माइनस को हम आगे ले जाते हैं और यहाँ पर आगे भी माइनस है, तो ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा आपके प्लस यहाँ पर आपके आ जाएगा नेक्स्ट स्टेप में। जैसे कि आप देखिएगा कि x e की पावर माइनस वाई और यहाँ पर जो अपॉन में माइनस था वो हमने यहाँ पर आगे लिख दिया है, फिर यहाँ पर वो जो और माइनस और वो माइनस वो क्या हो गया, यहाँ पर प्लस हो गया, फिर इंटीग्रेशन में और यहाँ पर आपकी क्या था वन प्लस जीरो, तो वन किसी से मल्टीपल होगा दोबारा ये बना देगा, तो ई की power minus y d y plus c आपके आ जाता है। आई होप आपको यहाँ तक स्टेप बिल्कुल क्लियर होगी होगी, बिल्कुल सिंपल स्टेप चल रही है अभी। अब यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, एक्स ई की power minus y equal to में माइनस ब्रैकेट में वाई प्लस वन ई की पावर माइनस वाई, अब यहाँ पर प्लस और यहाँ पर अब आपको क्या करना है, ई की पावर माइनस वाई का दोबारा इंटीग्रेशन करना है यानी समाकलन करना है, जो कि क्या होगा ई की पावर माइनस वाई अपॉन में माइनस वन आ जाएगा, क्योंकि उसके साथ माइनस दे रखा है तो वो अपॉन में आ जाता है, फिर प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट सिस्टम में क्या होगा कि अपॉन में यहाँ पर माइनस वाई दे रखा है, माइनस वन दे रखा है और ये प्लस दे रखा है, प्लस और माइनस क्या हो जाएगा माइनस, तो यहाँ पर हमने माइनस लगा दिया और बाकी की स्टेप आपकी वैसी की वैसी रहने वाली है। अब यहाँ पर क्या दे रखा है, यहाँ पर ई की पावर माइनस वाई है, इसको हम कहाँ ले जाते हैं, यहाँ पर सबसे पहले इसके अपॉन में ले जाएंगे, फिर इसी को हम यहाँ पर इसके अपॉन में ले जाएंगे, फिर हम यहाँ पर इसके सी के अपॉन में यहाँ पर ले जाते हैं। ओके, तो जैसे यहाँ पर ई की पावर माइनस वाई इसके अपॉन में जाएगा, ई की पावर माइनस वाई के अपॉन में, तो ये एक दूसरे से कट हो जाएगा, तो यहाँ पर केवल क्या बचेगा, वाई प्लस वन बचेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद में जब ये ई की पावर माइनस वाई इस ई की पावर माइनस वाई के अपॉन में जाएगा तो ये भी एक दूसरे से कट हो जाएंगे, क्या बचेगा यहाँ पर वन बच जाता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा ई की पावर माइनस वाई इस सी के अपॉन में आपके चल जाएगा, तो यहाँ पर आप नेक्स्ट स्टेप में हमने इसे दर्शाया है सी अपॉन में ई की पावर माइनस वाई यहाँ पर आपके आ जाता है। उसके बाद क्या है नेक्स्ट स्टेप में एक्स इक्वल टू, माइनस ब्रैकेट में वाई प्लस वन, यहाँ पर माइनस वन, और यहाँ पर आप देखिएगा ये जो ई की पावर माइनस वाई अपोन में दे रखा है, इसको हम ऊपर ले जाते हैं तो इसका साइन यानी इसका चिन्ह क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर माइनस दे रखा है ई की पावर माइनस वाई, ये ऊपर जाते क्या हो जाएगा, ई की पावर वाई हो जाएगा, यानी प्लस का हो जाएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा कि जो बाहर माइनस दे रखा है आपके, ये अंदर दोनों से मल्टीपल होगा। तो यहाँ पर जैसे ही बाहर जो माइनस है अंदर मल्टीपल होगा वाई प्लस वन से, तो ये माइनस वाई, और यहाँ पर जैसे ही माइनस प्लस वन प्लस से भी यहाँ पर मल्टीपल होगा तो क्या आ जाएगा, माइनस वाई, माइनस वन आ जाता है आपके। उसके बाद में यहाँ पर ये माइनस वन आ जाता है, फिर प्लस में सी ई की पावर वाई यहाँ पर आपके आ जाता है। अब यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर हम एक स्टेप बढ़ा देते हैं, ये यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप क्या आ जाएगी, x equal to minus y और माइनस वन और माइनस वन क्या होता है, माइनस टू हो जाएगा, प्लस सी ई की पावर यहाँ पर क्या आ जाता है आपकी वाई आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पर जो सी ई की पावर वाई है इसको हम आगे लिख देंगे जैसे कि आप देख सकते हैं। और अब इन दोनों में से हम क्या करते हैं, माइनस को कॉमन ले लेते हैं। माइनस को कॉमन ले लिया हमने और ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, वाई प्लस टू यहाँ पर आपके आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर फाइनली हमारा आंसर निकल के आ गया, जो कि काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था। तो इसकी आप एक बार आपको प्रैक्टिस जरूर कर लेनी है क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की, इसे भी आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है, जो कि क्या है, सॉल्व यानी हल कीजिए x plus two y cube d y upon d x equal to y दे रखा है हमें। सबसे पहले हम सॉल्यूशन में क्या करते हैं, सॉल्यूशन में हम इसी इक्वेशन को यहाँ पर लिख देते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, d y upon d x दे रखा है। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या है, टू वाई क्यूब दे रखा है, यहाँ पर भी वाई दे रखा है, तो यहाँ पर ज़्यादा किसके फंक्शन दे रखे हैं, वाई के फंक्शन दे रखे हैं। तो जब भी वाई के फंक्शन ज़्यादा हो तो वो किस प्रकार से डेरिवेटिव आता है, उसका अवकलन जाता है d x upon d y के रूप में आता है। ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए जिससे आपको पेपर में दिक्कत नहीं आए कि हमें d x upon d y बनाना है या d y upon d x बनाना है। तो इससे आपके यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। और अगर एक्स के फंक्शन ज़्यादा हो तो किस रूप में बनेगा डेरिवेटिव हमारा अवकलज d A d y upon d x के रूप में बनेगा अगर एक्स के ज़्यादा दे रखे हो, और अगर वाई के ज़्यादा दे रखे हो तो क्या बनता है, d x upon d y दिया होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर वाई के ज़्यादा है तो हमें इसे किस रूप में चेंज करना होगा, इसे हमें d x upon d y के रूप में चेंज करना होगा। कैसे करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखिएगा जो अपॉन में डी एक्स दे रखा है इसको हम इक्वल टू के उधर यहाँ पर भेज देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, वाई डी एक्स हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर रख दिया y d x equal to में ये जो पूरी वैल्यू यहाँ पर आपके बच्चे इसको हम इक्वल टू के उधर लिख देते हैं x plus two y cube और डी वाई ब्रैकेट के बाहर। अब आपको क्या करना है, d x upon d y बनाना है, तो ये डी वाई कहाँ चल जाएगा, इस डी एक्स के अपॉन में आ जाएगा, तो क्या आ जाता है, d x upon d y आ जाता है। अब डी एक्स तो इधर ही है और इसके जो वाई है वो कहाँ चल जाएगा, इसके अपॉन में चल जाएगा, तो क्या आ जाएगा आपके x plus two y cube और अपॉन में वाई यहाँ पर आपके आ जाता है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो एक्स है पहले उसको अपॉन में वाई के साथ ले लेना है, फिर प्लस में अब हमें क्या करना है, इस टू वाई क्यूब को अपॉन में क्या लेना है, वाई के साथ लेना है। तो क्या हो जाएगा, टू वाई क्यूब अपॉन में वाई आ जाएगा। अब वाई से ये वाई क्यूब कट हो जाएगा, क्या आ जाएगा आपका फिर टू वाई स्क्वायर यहाँ पर आपके आ जाता है। तो हमने यहाँ पर एक स्टेप ज़्यादा लिख दिए यहाँ पर, चाहे तो आप इसे बढ़ा के भी लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या आ जाता है आपके टू वाई स्क्वायर आपके आ जाता है। ओके, उसके बाद आप नेक्स्ट देखिएगा, अगर ये d x upon d y के रूप में है तो हमारी किस प्रकार से यहाँ पर रैखिक अवकल समीकरण बनती है, d x upon d y plus p x equal to q. अब तो आपको ये अच्छी तरह से याद भी होगी होगी।
तो यहाँ पर d x upon d y दे रखा है। अब यहाँ पर जो एक्स अपॉन वाई है तो इसको हम कहाँ ले जाते हैं, इक्वल टू के उधर ले जाते हैं। तो ये क्या आ जाएगा माइनस में, हमें पता है कि पी एक्स के रूप में हमें बनाना है तो हमने एक्स को ब्रैकेट के बाहर लिख दिया और ब्रैकेट के अंदर हमने क्या लिखा है, वन अपॉन वाई लिखा है, और ये इक्वल टू के उधर गया था तो ये माइनस का आ गया। फिर इक्वल टू के उधर क्या बचेगा, टू वाई स्क्वायर आपके आ जाता है। अब x के साथ जो भी दिया होता है, अगर यहाँ पर dx upon D Y है तो x के साथ जो भी चीज़ होगी वो पूरी y की होगी, और q की वैल्यू भी कैसी होगी, y की होगी। तो यहाँ पर p के साथ क्या आ जाता है, माइनस वन अपॉन वाई आ जाता है, और q की वैल्यू क्या आ जाती है, टू वाई स्क्वायर आपके आ जाती है। अब जैसे p और q की वैल्यू आ जाती है उसके बाद आपको इसका क्या निकालना होता है, I F निकालना होता है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर यानी समाकलन गुणांक निकालना होता है। इसका क्या फॉर्मूला रहता है, आई एफ इक्वल टू में ई की power integration P d Y रहता है। अब पी की वैल्यू आप रख दीजिए जो कि क्या है, माइनस वन अपॉन वाई, इसे हमने रख दिया डी वाई। अब वन अपॉन वाई का इंटीग्रेशन क्या होता है आपको अच्छे से पता है, वो होता है लॉग वाई होता है। तो माइनस की जगह क्या आ जाता है, यहाँ पर आप देखें वन अपॉन वाई माइनस तो वैसा का वैसा ही, वन अपॉन वाई की जगह आ जाएगा आपके लॉग वाई आ जाता है। अब ई के ऊपर पावर क्या है, लॉग है, तो यहाँ पर ई से लॉग यहाँ पर हट जाएगा और क्या बचेगा आपका, केवल माइनस वाई यहाँ पर आपके बच जाता है। उससे पहले हम क्या करेंगे कि माइनस को भी हम यहाँ पर काम में ले लेते हैं। जैसे अभी यहाँ पर दे रखा है ई की पावर माइनस लॉग वाई है, हम क्या करते हैं सबसे पहले इस माइनस को कहाँ ले जाते हैं, वाई की पावर बना देते हैं। कि आपको पता है कि लॉग के आगे जो भी यहाँ पर होता है, चाहे कोई साइन हो, चाहे कोई आपके यहाँ पर कांस्टेंट वैल्यू हो, अचर वैल्यू हो, वो कहाँ चल जाती है, उस उसकी पावर बन जाती है। तो ये माइनस को कहाँ ले जाते हैं हम, इससे वाई की पावर बना देते हैं। तो क्या हो जाएगा ये ई की, यहाँ पर ई की पावर लॉग वाई इनवर्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वाई इनवर्स, या आप ऐसे भी कह सकते हैं वाई की पावर माइनस वन। तो यहाँ पर ये आपके आ गया। अब ई से ये लॉग हट जाएगा, क्या बचेगा केवल यहाँ पर आप देखिएगा वाई की पावर माइनस वन बचेगा आपके। अब इस y की पावर माइनस वन है, इसको हम वन अपॉन वाई लिख सकते हैं, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं, हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन में कर चुके हैं। तो यहाँ पर इससे हमने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया है वन अपॉन वाई। तो यहाँ पर आपका I F क्या निकल के आया है, वन अपॉन वाई आ गया। अब हमें यहाँ पर सॉल्यूशन का फॉर्मूला लगा देना, जो कि क्या होता है हमारे I X I F equal to integration Q I F d Y plus C होता है। तो यहाँ पर सभी वैल्यू को रख दीजिए, पहले एक्स तो एक्स आता है, I F की वैल्यू अभी वन अपॉन वाई इसे हमने रख दी, फिर इंटीग्रेशन का साइन, क्यू की वैल्यू अभी हमने निकाली थी, क्या निकाली थी, टू वाई स्क्वायर निकाली थी, इसे आप रख दीजिए। तो यहाँ पर क्यू की जगह टू वाई स्क्वायर आ जाएगा, I F की जगह आपको वन अपॉन में वाई रख देना है, डी वाई की जगह डी वाई प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। अब क्या होगा, ये वाई से ये वाई स्क्वायर कट हो जाएगा, एक वाई बच जाएगा तो टू वाई आ जाता है, डी वाई प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। हम नेक्स्ट स्टेप में आप देखिएगा, अभी इसका जो टू यहाँ पर इंटीग्रेशन में टू वाई है, इसका हमें इंटीग्रेशन कर देना है, यानी समाकलन कर देना है। और यहाँ पर जो टू दे रखा है उसको तो हम बाहर ले जाएंगे क्योंकि इसका इंटीग्रेशन में कोई काम नहीं होता है। ठीक है, आगे x upon y equal to में टू, और जो y था इंटीग्रेशन में y, उसका जैसे हमने y का इंटीग्रेशन करा यानी समाकलन करा तो वो क्या आ जाएगा, y square upon two plus c आपके आ जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या है, तो टू से टू कट हो जाएगा, x upon y equal to y square plus c आपके आ जाता है। और ये क्या निकल चुका है हमारा आंसर आ गया। आप देख सकते हैं काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था। अभी यहाँ पर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन भी काफ़ी सिंपल क्वेश्चन होने वाला है, जो कि क्या है, d y upon d x plus y tan x equal to sec x है। सबसे पहले सॉल्यूशन में हम इसे ही लिख देते हैं। अब आप देखिएगा इस क्वेश्चन में तो हमें ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत ही नहीं, क्यों, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे d y upon d x दे रखा है और ये पहले से आपको हमें यहाँ पर लीनियर इक्वेशन बना रखी है, d y upon d x P Y equal to Q की फॉर्म में होनी चाहिए। तो आप देखेंगे यहाँ पर वाई के साथ क्या आ रहा है, टेन एक्स आ रहा है, इक्वल टू में क्या आ रहा है, सेक एक्स आ रहा है। यानी ये पहले से ही आपकी लीनियर इक्वेशन बनी हुई है कि d y upon d x plus P y equal to Q की फॉर्म में है। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट लिख देते हैं किसकी, पी और यहाँ पर क्यू की वैल्यू। अब आपको पता है यहाँ पर डी वाई दे रखा है तो वाई के साथ जो होगा वो क्या होगा, आपका पी की वैल्यू होगी। यहाँ पर स्टूडेंट्स कंफ्यूजन होते हैं कि हमें पी की वैल्यू कौन सी लेनी है, वाई लेनी है या टेन एक्स लेनी है। तो आप देखिएगा ऊपर डी वाई दे रखा है तो यहाँ पर क्या आएगा आपका पी वाई आएगा। अगर ऊपर डी एक्स दिया होता तो क्या आता, पी एक्स आता। तो ऊपर डी वाई है तो वाई के साथ जो भी होगा, वाई के फंक्शन के साथ जो भी होगा वो क्या होगा, आपका पी की वैल्यू होगी। तो वाई के साथ क्या है, टेन एक्स है, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है आपका पी की वैल्यू इक्वल टू उधर क्या है यहाँ पर सेक एक्स है, वो क्या हो जाता है आपकी क्यू की वैल्यू। उसके बाद आपको I F रखना होगा। I F का फॉर्मूला क्या होता है, ई की power integration P d x होता है। अगर यहाँ पर d y upon d x के रूप में रखा है तो यहाँ पर हमारे क्या आएगा, पी डी एक्स आएगा। पी की जगह हमने रख दिया टेन एक्स, तो यहाँ पर हमें टेन एक्स का क्या करना होगा, अब समाकलन यानी इंटीग्रेशन करना होगा। टेन एक्स का समाकलन क्या होता है आपको अच्छी तरह से पता है, वो होता है लॉग सेक एक्स होता है, वो हमने रख दिया। अब ई, ई से यहाँ पर लॉग हट जाएगा, क्या बचेगा, केवल सेक एक्स यहाँ पर आपके आ जाता है। तो यहाँ पर हमारा I F क्या निकल के आ चुका है, सेक एक्स यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर हमें क्या रखना होगा, सॉल्यूशन इसका निकालना होगा। सॉल्यूशन का फॉर्मूला क्या होता है, y I F equal to integration Q I F d x plus c होता है। यहाँ पर वैल्यू रख दीजिए, वाई की जगह वाई, I F का क्या फॉर्मूला होता है, यहाँ पर आई, I F अभी हमने निकाला सेक एक्स है, यहाँ पर रख दिया इंटीग्रेशन क्यू की वैल्यू, यहाँ पर आप देखिएगा क्यू की वैल्यू अभी हमने निकाली थी जो कि क्या थी, सेक एक्स हमारी आई थी, तो इसे हम यहाँ पर रख देते हैं। I F की वैल्यू अभी हमने निकाली वो भी सेक एक्स आई है, डी एक्स प्लस सी। तो यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर क्या दे रखा है, सेक एक्स दे रखा है, और यहाँ पर भी क्या दे रखा है, सेक एक्स दे रखा है। जब इसे हम मल्टीपल करेंगे तो क्या हो जाएगा, सी ये सेक एक्स स्क्वायर एक्स हो जाएगा प्लस सी यहाँ पर आपके आ जाता है। और जब हम इसका इंटीग्रेशन करते हैं सेक एक्स स्क्वायर एक्स का, तो क्या हो जाता है यहाँ पर ये टेन एक्स आपके आ जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए ये फाइनली हमारा आंसर निकल के आ गया। और ये क्वेश्चन तो आपने देखा था काफ़ी सिंपल हो गया, क्योंकि यहाँ पर हमें पहले से लीनियर इक्वेशन बनाई हुई थी। I hope आपके हमने जितने भी आज के क्वेश्चंस कराए वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुके होंगे। अब यहाँ पर लीनियर इक्वेशन यानी आपके जो ये रैखिक अवकल समीकरण है इसकी एक क्लास और होना बाकी, अभी इसमें एक टाइप का और क्वेश्चन आता है जो कि काफ़ी बार पूछा जाता है, जिसे हम नेक्स्ट क्लास में आपको कराएंगे। उसके बाद हमारा जो हमारा नेक्स्ट फिफ्थ मेथड है बर्नौली समीकरण, उससे हम स्टार्ट कर देंगे। तो आप नेक्स्ट क्लास में बने रहेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और सभी को स्टूडेंट्स को कमेंट करके जरूर बताना है कि आज की क्लास आपको कैसे लगी, क्योंकि काफ़ी मेहनत के साथ आपके लिए क्लासेस बनाई जाती है, तो आपको सभी स्टूडेंट को कमेंट करके जरूर बताना है। उस सेशन इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और सीखते रहिए।